नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। नया महीना यानी अक्टूबर लगते ही आम लोगों से जुड़े कुछ जरूरी नियमों में बदलाव होने जा रहा है। देश में जारी कोरोना संकट के बीच एक अक्टूबर यानी आज से रोजमर्रा की कई चीजें बदलने वाली हैं। जो नियम बदलने जा रहे हैं उनमें कुछ अच्छे तो कुछ परेशानी बढ़ाने वाले हैं। ड्राइविंग लाइसेंस क्रस्ट रखने की टेंशन खत्म हो जाएगी। दुकानदार अब पुरानी मिठाई नहीं बेच सकेंगे। एक अक्टूबर से देश से बाहर पैसा भेजने पर भी टीसीएस कटेगा। साथ ही बैंकिंग और मोटर सहित अन्य नियमों में बदलाव होने जा रहे हैं। मोटर वाहन नियम, रसोई गैस और उज्ज्वला योजना समेत कई नियम बदल रहे हैं। हेल्थ इंश्योरेंस को लेकर होने वाले बदलाव आम आदमी के लिए फायदेमंद रहेंगे। वहीं टीवी खरीदना महंगा होने वाला है। जिन लोगों को दूसरे देशों में पैसा भेजने की जरूरत होती है उनका खर्च बढ़ने वाला है। वहीं एक अक्टूबर से कॉलेजों में पढ़ाई शुरू हो जाएगी। कोरोना काल में अतिरिक्त सावधानी बरतते हुए यह कदम उठाया जा रहा है। आइए जानते हैं एक अक्टूबर से आपके जीवन में क्या-क्या बदलने वाला है। वेब पोर्टल के माध्यम से मेंटेन होंगे सभी वाहन संबंधी डॉक्यूमेंट्स। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने मोटर वाहन नियमों में संशोधन करने की जानकारी दी है। इसके बाद अब एक अक्टूबर से वाहन संबंधी जरूरी डॉक्यूमेंट्स जैसे licence, registration documents, fitness certificate, permit आदि को सरकार द्वारा संचालित वेब पोर्टल के माध्यम से मेंटेन किया जा सकेगा। इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल के जरिए कंपाउंडिंग, इंपाउंडिंग, एंडोर्समेंट, लाइसेंस का सस्पेंशन व रिवोकेशन, रजिस्ट्रेशन और ई चालान जारी करने आदि का काम भी हो सकेगा। मोटर वाहन कानून के तहत इन नियमों को एक अक्टूबर से लागू कर दिया गया है। ड्राइविंग के दौरान इस्तेमाल कर सकेंगे मोबाइल फोन। एक अक्टूबर यानी आज से ड्राइविंग के दौरान मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर सकेंगे। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने कहा कि वाहन चलाते समय मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन यह केवल रूट्स नेविगेशन के लिए ही होना चाहिए। साथ में यह भी ध्यान देना होगा कि इस दौरान ड्राइविंग से ध्यान ना भटके। यह भी साफ किया गया है कि ड्राइविंग के दौरान फोन पर बात करते हुए पकड़े जाने पर एक हजार रुपए से लेकर पांच हजार रुपए तक का फाइन लग सकता है।
इसके अलावा एक अक्टूबर यानी आज से एलपीजी कनेक्शन मुफ्त नहीं होगा। प्रधानमंत्री उज्ज्वला गैस योजना के तहत मोदी सरकार गरीब ग्रामीण महिलाओं को मुफ्त गैस सिलेंडर बांटती है। इस योजना के लाभार्थियों को सितंबर के बाद अब इस योजना के तहत गैस सिलेंडर फ्री में नहीं मिलेगा। इसके अलावा विदेश में पैसा भेजना अब महंगा पड़ेगा। केंद्र सरकार ने विदेश में पैसे भेजने पर टैक्स वसूलने से जुड़ा हुआ एक नया नियम बना दिया है। ये नियम 1 अक्टूबर 2020 यानी आज से लागू हो जाएगा। ऐसे में अगर आप विदेश में पढ़ रहे हैं, अपने बच्चों के पास पैसे भेजना चाहते हैं, रिपीट, ऐसे में आप विदेश में पढ़ रहे अपने बच्चों के पास पैसे भेजते हैं या किसी रिश्तेदार की आर्थिक मदद करते हैं तो रकम पर पांच फीसदी टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स का अतिरिक्त भुगतान करना होगा। फाइनेंस एक्ट 2020 के मुताबिक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के तहत विदेश पैसा भेजने वाले व्यक्ति को टीसीएस देना होगा। बता दें कि एलआरएस के तहत ढाई लाख डॉलर सालाना तक भेज सकते हैं, जिस पर कोई टैक्स नहीं लगता। इसी को टैक्स के दायरे में लाने के लिए टीसीएस देना होगा। एक अक्टूबर से मिठाई के डिब्बे पर एक्सपायरी डेट की जानकारी देनी होगी। जी हां, अब एक नया कानून हो आ गया है जिसमें दुकानदारों को अब 1 अक्टूबर 2020 के बाद से स्थानीय मिठाई दुकानों को भी परातों एवं डब्बों में बिक्री के लिए रखे गए मिठाई के लिए उनकी तारीख तथा उपयोग की उपयुक्त अवधि जैसी जानकारी और उनकी प्रतिशत करनी होगी। मौजूदा समय में इन विवरणों को पहले से बंद डिब्बा बंद मिठाई के डब्बे पर उल्लेख करना अनिवार्य है। नए नियम अब जारी कर दिए गए हैं। हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में बदलाव हुआ है। बीमा नियामक आईआरडीएआई के नियमों के तहत हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में एक बड़ा बदलाव होने वाला है। एक अक्टूबर से सभी मौजूदा और नए हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी के तहत किफायती दर पर अधिक बीमारियों का कवर उपलब्ध होगा। यह बदलाव हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी को स्टैंडर्डाइज और कस्टमर सेंट्रिक बनाने के लिए किया जा रहा है। इसमें कई अन्य बदलाव भी शामिल है। इसके अलावा अब आपको टीवी खरीदना भी महंगा पड़ेगा। केंद्र सरकार ने ओपन सेल के इंपोर्ट पर पांच फीसदी कस्टम ड्यूटी छूट को 30 सितंबर से हटाने का फैसला किया है। माना जा रहा है कि इस फैसले से टीवी खरीदना महंगा हो सकता है। कलर टेलीविजन के लिए ओपन सेल सबसे जरूरी पोर्ट होता है। वहीं अब ओपन सेल के आयात पर शुल्क लगने से भारत में टेलीविजन का निर्माण प्रभावित हो सकता है, जिसके चलते 1 अक्टूबर से टीवी खरीदना महंगा पड़ सकता है। इसके अलावा डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से जुड़े हुए नियम भी बदले गए हैं। भारतीय रिजर्व बैंक 1 अक्टूबर से डेबिट और क्रेडिट कार्ड से जुड़े कई नियम बदल रहा है। ये सेवाएं अंतर्राष्ट्रीय ट्रांजैक्शन से जुड़ी हुई है। देश के सबसे बड़े bank State Bank of India ने अपने ग्राहकों को बताया कि क्रेडिट और डेबिट कार्ड पर दी जाने वाली कुछ सेवाएं 30 सितंबर 2020 के बाद बंद कर दी जाएंगी, यानी 1 अक्टूबर 2020 से ये सेवाएं उपलब्ध नहीं रहेंगी। इसके अलावा उत्तर भारत में इस्तेमाल होने वाले सरसों के तेल को लेकर फूड रेगुलेटर यानी भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने नए नियम जारी किए हैं। नए आदेश के मुताबिक अब सरसों तेल में किसी दूसरे खाद्य तेलों की मिलावट करने पर 1 अक्टूबर से पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के खाद्य सुरक्षा आयुक्त को लिखे एक पत्र में भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने कहा है कि भारत में किसी भी अन्य खाद्य तेल के साथ सरसों के तेल के सम्मिश्रण पर 1 अक्टूबर 2020 से पूरी तरह से रोक होगी। इसके अलावा आयकर विभाग ने टीसीएस प्रावधानों के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। आयकर विभाग ने 1 अक्टूबर से टीसीएस प्रावधानों को लागू करने के लिए मंगलवार को दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। इसके लिए ई कॉमर्स कंपनियां 1 अक्टूबर से उत्पाद एवं सेवाओं की बिक्री पर एक फीसदी टैक्स काटेगी। वित्त विधेयक 2020 में जोड़ी गई नई धारा एक सौ चौरानवे ओ के जरिए इसे जरूरी बनाया गया था। यह कर डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म पर भी कट सकेगा। इसके अलावा नए कानून में एक और प्रावधान जोड़ा गया था, जिसके तहत विक्रेता 50 लाख से अधिक की खरीद पर खरीदार से 0.1 फीसदी कर वसूलेगा।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।